प्रेज the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि विश्वास रखो, संदेह न करो।
यस।
दोस्तों, प्रभु यीशु मसीह ने मत्ती रचित सुसमाचार उसका 21 अध्याय और 21 पद में कुछ इस प्रकार से कहा।
यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, यदि तुम विश्वास रखो और संदेह न करो तो न केवल यह करोगे जो इस अंजीर के पेड़ से किया गया है, परंतु इस पहाड़ से भी कहोगे उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, तो यह भी हो जाएगा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर कुछ इस प्रकार से हुआ, जब प्रभु यीशु मसीह ने यरूशलेम में प्रवेश किया और मंदिर से व्यापारियों को निकाल दिया, तब प्रभु यीशु मसीह बतनिया को चले गए।
Yes.
और आज प्रभु यीशु मसीह बतनिया से वापस आ रहे हैं और सुबह-सुबह की बात है और प्रभु यीशु मसीह को भूख लगी और प्रभु यीशु मसीह और उसके चेले उसके साथ में थे और उन्होंने क्या देखा कि एक अंजीर का पेड़ वहां पर है जिस पर जो हरा भरा हुआ है, जिस पर बहुत सारे पत्ते लगे हुए हैं।
Yes.
तो इसलिए प्रभु यीशु मसीह उस पेड़ के निकट गए कि उसमें क्या जाने उसमें फल लगे हों और वो फल खाएं और अपनी भूख को मिटा दें। जब प्रभु यीशु मसीह उसके पास गए तो क्या देखा कि उसमें एक भी फल नहीं है, केवल पत्ते ही पत्ते हैं। तब प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि आज से तुझसे कोई भी फल न खाने पाएगा। क्यों आखिर प्रभु यीशु मसीह ने उस पेड़ को ऐसा कह दिया? दोस्तों, अंजीर का पेड़ पे जब पत्ते उगते हैं तो उसी समय उस पर फल भी उगते हैं, लेकिन हम इस पेड़ में देखते हैं केवल पत्ते हैं और फल नहीं हैं।
Yes. Yes.
इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने उससे इस प्रकार से कहा और वो पेड़ तुरंत से सूख गया।
Yes.
वो पेड़ सूख गया। तब प्रभु यीशु मसीह के चेलों ने प्रभु यीशु मसीह से पूछा कि देखो ये पेड़ सूख गया है। तब प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को एक शिक्षा दी और प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि यदि तुम विश्वास रखोगे और मन में संदेह न करोगे तो जो कुछ इस पेड़ के साथ में हुआ है तुम इससे भी बड़े-बड़े काम करोगे।
Yes.
तुम इस पहाड़ से यदि कहोगे कि उखड़ कर समुद्र में गिर जा तो वो ऐसा तुम्हारे लिए हो जाएगा।
Amen. Hallelujah.
दोस्तों, यहां पर प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को एक बहुत बड़ी शिक्षा दी विश्वास के बारे में कि हमें अपने कहे हुए शब्दों पर किस प्रकार से विश्वास रखना है। यहां पर प्रभु यीशु मसीह प्रार्थना के विषय में नहीं कह रहे हैं कि तुम्हें प्रार्थना करना है। यहां पर प्रभु यीशु मसीह उस पेड़ को आज्ञा देने के बारे में कह रहे हैं, उस पेड़ से विश्वास के रूप में कहने के लिए कह रहे हैं, विश्वास से कहने के लिए कह रहे हैं, उस पहाड़ से विश्वास से कहने के लिए कह रहे हैं, उस पहाड़ से पहाड़ को आज्ञा देने के लिए कह रहे हैं कि हे पहाड़ तो वहां से उखड़ कर समुद्र में गिर जा।
Yes.
और जब तुम इस प्रकार से कहोगे तो तुम्हें मन में संदेह नहीं करना है, बल्कि उस बात पर विश्वास करना है कि जो कुछ मैंने कहा है जो कुछ मैंने कहा है वो हो जाएगा।
Yes. Yes.
और जब तुम इस प्रकार का विश्वास रखोगे और मन में संदेह नहीं करोगे कि होगा कि नहीं होगा, मैंने कह तो दिया, मैंने प्रार्थना तो कर दी, पर पता नहीं होगा कि नहीं होगा, यदि इस प्रकार तुम्हारे मन में है तो वो नहीं होगा।
Amen.
परंतु तुम्हें चाहिए कि विश्वास रखना है कि जो कुछ तुमने कहा है, जो कुछ तुमने प्रार्थना की है, उस पर तुम्हें विश्वास करना है।
Yes. Amen. Yes.
जिस बात को तुमने आज्ञा दी है उसके लिए तुम्हें विश्वास रखना है कि जो कुछ मैंने कहा है वो पूरा हो जाएगा।
Amen.
जैसे प्रभु यीशु मसीह ने उस अंजीर के पेड़ से कहा और वो उसी समय सूख गया। प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों से कह रहे हैं, इसी प्रकार से जब तुम भी कहोगे तो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा।
Yes.
बस तुम्हें एक काम करना है, तुम्हें संदेह नहीं करना है, तुम्हें अपनी कही हुई बात पर विश्वास रखना है।
Yes.
और जब तुम इस प्रकार से करोगे तो तुम्हारे लिए असंभव बातें संभव हो जाएंगी।
Yes. Amen. Hallelujah.
तब प्रभु यीशु मसीह ने 22 पद में कुछ इस प्रकार से कहा।
और जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे वह सब तुम्हें मिलेगा। आमीन।
तब प्रभु यीशु मसीह प्रार्थना के बारे में यहां पर कह रहे हैं कि इसी प्रकार से जब तुम प्रार्थना में मांगोगे और विश्वास कर लोगे कि जो कुछ मैंने मांगा है वो मेरे जीवन में हो गया, जब तुम इस प्रकार से करोगे तो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा, सब कुछ तुम्हारे लिए हो जाएगा जो कुछ तुम मांगोगे।
आमीन। हालेलुया।
दोस्तों, आज शाम में मैं आपसे भी कहना चाहूंगा, ये जो शिक्षा प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को दी, यही शिक्षा आपको और मुझे भी दी है।
Yes.
हमें भी चाहिए, आपको भी चाहिए कि जो कुछ आप कहते हैं, जो कुछ आप प्रार्थना में मांगते हैं, आपको विश्वास करना है कि जो कुछ मैंने मांगा है वो मेरे जीवन में हो जाएगा।
Amen.
और संदेह नहीं करना है होगा कि नहीं होगा, कब होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, इन सब बातों को भूल जाना है।
Hallelujah.
केवल विश्वास रखना है कि प्रभु ने जो कुछ कहा है या फिर जो कुछ मैंने प्रार्थना की है, जो कुछ मैंने मांगा है या फिर परमेश्वर का वचन जो कुछ कहता है वो मेरे जीवन में हो जाएगा।
Yes.
और जब आप इस प्रकार से करेंगे तो वो सब जो कुछ आप प्रार्थना में मांगेंगे वो आपके जीवन में हो जाएगा।
Hallelujah.
और फिर हम यहां पर देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि तुम इस पहाड़ से कहोगे, इस पहाड़ के लिए प्रार्थना नहीं करोगे, बल्कि क्या कहा कि इस पहाड़ से कहोगे। जब तुम अपनी समस्याओं से कहोगे, अपनी परेशानियों से कहोगे, जब तुम अपनी बीमारियों से कहोगे, अपनी मुश्किलों से कहोगे कि उखड़ कर समुद्र में गिर जाओ, मेरे जीवन से चले जाओ, तो तुम्हारे जीवन में वैसा ही हो जाएगा।
Yes.
जब तुम उस दुष्ट से कहोगे कि हमारे परिवार को छोड़कर चला जा, तो वो तुम्हारे परिवार को छोड़कर चला जाएगा।
Hallelujah. Yes.
जब तुम उस बीमारी से कहोगे कि मेरे जीवन से चली जा, तो वो तुम्हारे जीवन से चली जाएगा। क्यों? क्योंकि तुम आज्ञा दे रहे हो उसे और विश्वास कर रहे हो, मन में कोई संदेह नहीं। जब इस प्रकार से करोगे तो तुम्हारे जीवन में वो हो जाएगा। जिस प्रकार से ये हरा भरा अंजीर का पेड़ सूख गया, उसी प्रकार से आपके जीवन की वो समस्याएं भी आपके जीवन से दूर चली जाएंगी।
यस,
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे, आमीन।
आमीन।
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु अपने लोगों के जीवन में कार्य कर रहा है जो उस पर विश्वास कर रहे हैं, जो मन में संदेह नहीं कर रहे हैं। उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें।
मेरा नाम मोना है, मैं झारखंड हजारीबाग से बोल रही हूँ। मेरे घुटनों और कमर में बहुत ज़ोर से दर्द था, लेकिन मैं ब्रदर pk masih और Amrita masih के सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल हुई और मेरे कमर और घुटनों के दर्द से मुझे आज़ादी मिली। इसके लिए मैं पिता परमेश्वर को और बहन अमृता को और भाई pk masih को धन्यवाद देती हूँ और प्रभु की स्तुति और महिमा करती हूँ। आमीन।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सी गवाही के लिए जिसे सुनकर आज की शाम में हम सब उत्साहित हुए हैं। जैसे प्रभु यीशु मसीह ने इनके जीवन में कार्य किया, इनकी प्रार्थना का उत्तर दिया, ऐसे ही परमेश्वर आपके जीवन में भी कार्य करेंगे और आपकी प्रार्थना का उत्तर देंगे। सो प्रभु इस गवाही के द्वारा आप सबको आशीष दें। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर शाम में प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं मेरे प्यारे प्रभु यीशु मसीह, हमारे जीवित और उद्धार करने वाले प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता, आपकी महिमा और बड़ाई करते हैं प्रभु।
Yes.
तेरे पवित्र और मीठे नाम की तारीफ करते हुए, उसकी जय जयकार करते हुए, उसकी उपासना करते हुए प्रभु हम तेरे निकट आते हैं परमेश्वर पिता, और धन्यवादी हैं प्रभु कि दिन भर में सुरक्षित रखा, हर एक खौफ खतरों से बचाया, हर एक दुष्ट की बुरी योजनाओं से बचाया और सुरक्षित प्रभु आज आपने हमें रखा है कि हम आपकी संगति में बैठे और उन तमाम बातों के लिए, उन सारी बातों के लिए हम धन्यवादी हो सके।
Yes. Thank you. Yes. Yes. Yes.
और आज प्रभु हम सब धन्यवाद की भेंटों को लेकर तेरे सम्मुख उपस्थित हुए हैं।
Yes.
इस शाम में प्रभु हम दिन भर के लिए धन्यवाद करते हैं कि आपने संभाला और सुरक्षित रखा पिता।
हाँ।
धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, यदि हमसे कोई भी गुनाह, कोई भी गलती, कोई भी अपराध हुआ है तो आप हमें क्षमा करें पिता।
Yes. Thank you, Jesus.
अपने बेटे बेटियों को क्षमा करें जो इस समय प्रभु क्षमा को मांग रहे हैं पिता, अपने गुनाहों को आपके आगे रख रहे हैं, उस बात का अंगीकार कर रहे हैं। हाँ प्रभु, उन बातों के लिए पछता रहे हैं पिता, आप उन्हें क्षमा करें।
Yes. Thank you, Jesus.
और धन्यवादी हैं प्रभु कि आपने क्षमा किया है अपने वचन के अनुसार कि आप हमें क्षमा करने वाले परमेश्वर हैं मेरे पिता।
Yes, Lord. Yes.
धन्यवाद करते पिता जो वचन आज की शाम में हमने सुना है प्रभु यीशु मसीह, धन्यवादी हैं प्रभु कि सच में आप अपने वचन के द्वारा हमें उत्साहित करते हैं, हमें अपनी शिक्षाओं को बताते हैं, हमें वो सटीक मार्ग बताते प्रभु जिसमें हमें चलना है परमेश्वर।
Yes. Yes. हाँ।
और आज हम वचन के द्वारा इस शिक्षा को सीख पाए परमेश्वर कि सच में मेरे प्रभु विश्वास के द्वारा सब कुछ संभव है। और यदि हम संदेह करें तो प्रभु वो सब कुछ हमारे लिए नहीं होने पाएगा।
Yes.
परंतु पिता आज की शाम में प्रभु आपका वचन हमें उत्साहित करता है कि प्रभु हम विश्वास से हर एक परिस्थिति के विरोध में कहने पाएं, ताकि वो सारी प्रॉब्लम करने वाली बातें दूर होने पाएं यीशु के नाम से।
Yes, thank you, Jesus.
खुदा आज जब आपके लोगों ने वचन सुना है तो पिता उनके हृदय रू-, रूपी पट्टियों पर वो लिखा जाए। इस वचन के अनुसार परमेश्वर मनन करते हुए प्रभु ये विश्वास करते हुए प्रार्थना करने पाए और अपनी बुरी परिस्थितियों के विरोध में परमेश्वर इस वचन को कोड करने पाए पिता, और प्रभु उस पर विजयी होने पाए पिता।
Yes. Yes, thank you, Jesus.
धन्यवाद करते प्रभु, यदि आज इनके जीवन में ऐसी परिस्थिति है कि प्रभु जब ये डाउटफुल है परमेश्वर, इन्हें संदेह है प्रभु किसी भी बात को लेकर, यदि ये प्रार्थना करें और काफी लंबे समय से प्रार्थना करें परंतु अभी भी डाउटफुल है पिता, तो आज प्रभु वो संदेह, वो डाउट उनके जीवन से दूर हो पिता यीशु के नाम से।
Yes. Yes, यीशु के नाम।
प्रभु आप इन्हें विश्वास में बढ़ाइए पिता, क्योंकि प्रभु आपका वचन ये कहता है कि संदेह करने वाला ये ना सोचे कि उसे परमेश्वर से कुछ प्राप्त होगा।
Yes, Lord. Hmm.
मेरे प्रभु आज प्रभु ये संदेह प्रभु आपके लोगों से जाए यीशु मसीह के नाम से, ये पूर्ण संपूर्ण मन से विश्वास करें और उस परिस्थिति पर विजय पाएं।
यीशु के नाम। Yes.
यदि प्रभु इनके जीवनों में, इनके परिवारों में दुष्ट के कार्य हैं तो प्रभु आज प्रभु उस दुष्ट के विरोध में आज ये कहने पाएं।
Amen.
जिस प्रकार आपने कहा कि तुम पहाड़ से कहोगे तो वो समुद्र में जा पड़ेगा, उसी प्रकार प्रभु यीशु मसीह वो पहाड़ जैसी परिस्थितियां, वो दुष्ट के कार्य, वो दुष्ट की बातें यीशु के नाम से इनके जीवन से, इनके परिवारों से निकलकर चली जाए यीशु मसीह के नाम से।
Yes.
हम उसे आज्ञा देते हैं इनके परिवारों को, इनके जीवनों को छोड़ दे, निकल यीशु मसीह के नाम से।
यीशु के नाम। Yes.
प्रभु धन्यवाद करते कि दुष्ट के वो कार्य, उस दुष्ट को आपने इनके परिवार, इनके जीवनों से दूर कर दिया है।
Yes.
धन्यवाद क्योंकि प्रभु ये विश्वास के द्वारा कहा गया वचन है परमेश्वर पिता।
Yes.
प्रभु आज हम प्रभु इनके कर्जे के लिए कहते हैं प्रभु यीशु के नाम से इनके जीवन को छोड़कर जाए in the name of Jesus.
यीशु के नाम।
प्रभु तेरे लोग कर्ज मुक्त होने पाए यीशु के नाम से।
यीशु के नाम।
खुदा जो इस समय एडिक्शन में हम कहते हैं उस परिस्थिति को कि एडिक्शन इनके शरीर को, इनके जीवन को छोड़कर जाए यीशु मसीह के नाम से।
Amen. Amen.
वो बुरी लत इनके छोड़कर जाए यीशु मसीह के नाम से।
Amen.
वो बुरा स्वभाव इनके छोड़कर जाए यीशु मसीह के नाम से।
Thank you, Jesus. Amen.
प्रभु हम प्रार्थना करते प्रभु यदि आज ऐसी समस्या है प्रभु, मानो कि पहाड़ के समान वो खड़ी है इनके सामने प्रभु, तो आज हम उस समस्या को कहते हैं कि इनके जीवनों से जाए यीशु मसीह के नाम से।
यीशु के नाम।
प्रभु आज आपके लोग आजाद होने पाए इस वचन के आधार पर विश्वास करते हुए प्रभु अपनी परिस्थितियों पर विजय पाए मेरे खुदावंद।
Amen.
प्रभु जब इनके घर में प्रभु कोई भी गलत रास्ते में चल रहा है उसे सही रास्ते पर लाइए यीशु मसीह के नाम से। प्रभु आप उन्हें सही रास्ता दिखाइए परमेश्वर पिता, क्योंकि प्रभु विश्वास के द्वारा जो कुछ भी मांगा जाएगा प्रभु वो मिलेगा मेरे परमेश्वर।
Amen. Thank you. Yes, Lord.
तेरा वचन आज इस बात को कहता है।
Yes.
प्रभु तेरे लोग प्रभु चंगाई के लिए मांग रहे हैं, उस बीमारी पे विजयी के लिए वह मांग रहे हैं प्रभु।
Yes.
इस समय वो बीमारियां, वो दुर्बलताएं इनके शरीर से जाए यीशु मसीह के नाम से। वो पीढ़ियों से चलने वाली बीमारियां निकल जाए यीशु मसीह के नाम से।
यीशु के Amen. Amen.
वो हर एक दर्द निकल जाए यीशु मसीह के नाम से। हर एक घाव भर जाए यीशु मसीह के नाम से।
Yes.
हर एक इन्फेक्शन, हर एक एलर्जी दूर हो जाए, इनकी स्किन हील हो जाए यीशु मसीह के नाम से।
Yes. यीशु के नाम।
सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक की हर एक समस्या चली जाए यीशु मसीह के नाम से।
Amen.
प्रभु अंदरूनी अंग की समस्या चली जाए यीशु के नाम से, बाहरी अंग की समस्या चली जाए यीशु मसीह के नाम से।
Amen, amen. यीशु के नाम।
प्रभु आज हम अधिकार से बोलते हैं, इस वचन के आधार पर बोलते हैं कि प्रभु तूने अपने लोगों को छुटकारा दे दिया है।
आमीन। यस। आमीन।
थैंक यू लॉर्ड, अपने लोगों को छुआ और चंगा किया, उनको उनके बीमारी पर विजय दी प्रभु, उन्हें शिफा दी प्रभु, उन्हें चंगाई दी, छुटकारा दिया। धन्यवाद पिता। आज रात में प्रभु विशेष का जो बहुत ज़्यादा डरते हैं, बहुत ज़्यादा घबराते हैं प्रभु जी, उनका कॉन्फिडेंस लेवल ज़ीरो हो जाता है प्रभु, हम दुआ करते हैं आज वो परिस्थितियों से उभरे यीशु मसीह के नाम से और वो आगे बढ़े, निडर बने यीशु मसीह के नाम से, कॉन्फिडेंस हायर लेवल तक पहुंचे यीशु मसीह के नाम से।
हाँ। Yes Lord.
धन्यवाद करते हैं। जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने वाले हैं प्रभु यीशु मसीह, आप उनकी सहायता मदद कीजिए प्रभु, उन्हें अव्वल पदों पर नियुक्त करें प्रभु, वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करें, बहुत अच्छे नंबर्स के साथ में प्रभु आपके सम्मुख उपस्थित होकर महिमा आपको देने वाले हो सके।
Yes. Yes Lord. Thank you Jesus.
बहुत सारे बच्चे हैं प्रभु जो एग्ज़ाम दे चुके हैं, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस उन्होंने किया प्रभु, इस बात के लिए धन्यवाद करते हैं।
Yes.
और जो आने वाले समय में प्रभु बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं प्रभु, उनकी भी सहायता और मदद कीजिए प्रभु, उन्हें सहायता करें, मदद करें। जितने नीट के एग्जाम देने जा रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जा रहे हैं, सबकी सहायता करें प्रभु।
Amen.
धन्यवाद। आज रात में अच्छी नींद अपने लोगों को दे, बुरे सपने से छुटकारा दे, उनके डर से उन्हें छुटकारा दे, दुष्ट के वो नेगेटिव थॉट से छुटकारा दे और प्रभु आपके लोग पॉजिटिव होने पाए पिता।
Thank you Jesus. Yes. Yes.
धन्यवाद प्रभु कि आपने हम सबकी सुधि ली। जितने लोगों ने यूट्यूब कमेंट बॉक्स में, इंस्टाग्राम में, Facebook page में आज की शाम में अपने निवेदनों को प्रभु एक विश्वास के साथ में दिया है कि प्रभु तो उनके जीवन में कार्य करेगा, इसी समय पिता आप उनके जीवनों में कार्य करें। इसी समय प्रभु वो जहाँ कहीं भी हैं प्रभु उनके जीवनों में कार्य करें पिता।
Yes. Yes Lord.
धन्यवाद करते हैं प्रभु, आपने हम सब की सुधि ली, हम सबसे प्रेम किया, धन्यवाद करते हैं। यीशु के नाम से इस विनती को मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।
Amen. Amen.